राधे, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस चैनल में। आज की वीडियो में आप सभी के साथ शेयर करूंगी पाँच दिनों की पूजा मैं शेयर करूंगी जो जिसका कि बहुत ज़्यादा महत्व होता है। देव उठनी एकादशी से लेकर पूर्णिमा तक तुलसी जी की पूजा का बहुत ज़्यादा महत्व है। अगर आपने कार्तिक मास में पूरे महीने आपने पूजा नहीं कर पाई, आप बहुत ज़्यादा बिजी हैं, आपके पास इतना वक्त नहीं है कि आप निकाल पाएँ, तो आप पाँच ये पाँच दिन आप पूजा ज़रूर करें तो आपके पूरे महीने का फल उस पूजा में आपको मिलेगा। तो सबसे पहले हमें स्नान से स्टार्ट करना है। स्नान में हमें गंगा जल से स्नान करना है। तो आप खाली बर्तन में गंगा जल डालेंगे, भर जल में आपको गंगा जल नहीं मिलाना है, गंगा जल में आपको जल मिलाना है। तो यहाँ पे देखिए मैं खाली बर्तन में गंगा जल डाल दिया मैंने। थोड़ा गंगा जल बहुत ज़्यादा हो जाता है तो आप थोड़ा डाल दें उसमें, बाकी जिस पानी से आप नहाने वाले हैं उस पानी को आप ऐड कर सकते हो उसमें। तो यहाँ पे देखिए, वैसे तो विधान ये होता है कि ठंडे पानी से ही नहाया जाता है, गर्म पानी से कार्तिक मास में नहीं नहाया जाता। अगर आप नहीं नहा सकते तो आप थोड़ा सा गुनगुना पानी से भी आप नहा सकते हैं। अब मैं रख दूंगी सारी पूजन सामग्री रख लूँगी। तो एक घी का दीपक है, तिली का कार्तिक मास में बहुत ज़्यादा महत्व है, तो तिली तिली को आप बिल्कुल मिस ना करें। फल आप जो कोई भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे फल ले लिया है मैंने, फूल ले लिया है और फूल देखिए टूट ही नहीं रहा है इसमें से। <laughs> तो देखिए गुलाब का एक फूल ले लिया है मैंने। तो आप चाहें तो माला ले सकते हैं, डेली आप माला भी चढ़ा सकते हैं, आपकी श्रद्धा के ऊपर है। तो देखिए यहाँ पे मैंने पूरी थाली मेरी हो गई है तैयार। तो इसी तरह से भोग के लिए आप मीठा ज़रूर बनाएं, कोई भी सुबह नहीं लगा पाते हैं तो थोड़ा पूजा के बाद बारह एक बजे के टाइम पे आप भोग ज़रूर लगाएं। तो देखिए यहाँ पर आ गई हूँ मैं छत पर, सारा सामान लेकर आ गई हूँ। तो इस तरह देखिए तुलसी जी की पूजा की जाती है कार्तिक मास के पाँच दिनों का बहुत अति अधिक महत्व है। तो मैंने तो पूरे महीने पूजा की है, तो मैंने सोचा चलिए मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करती हूँ। तो मेरे तो तुलसी में जवारे भी उगाए थे मैंने, तो देखिए जवारे भी हैं मेरी तुलसी में। बाद में मैंने जवारों को सिराऊंगी। काफ़ी लोगों ने मुझसे क्वेश्चन भी पूछा था कि मैडम जवारों का क्या करते हैं, तो जवारों को बाद में सिराया जाता है। सबसे पहले मैं यहाँ पे नीचे चौकी रख लेती हूँ। दिया, कोई भी पूजा हो सबसे पहले आपको दिया को प्रज्वलित करना होता है। तो सबसे पहले हम जलाएंगे, दीपक जला लेंगे। और देखिए हमारी तुलसी बिल्कुल छोटी सी प्यारी सी तुलसी माता है, तो मैं इन्हीं की पूजा करती हूँ। और आज छत पे इतनी तेज़ हवा चल रही है, बहुत ज़्यादा। करूँगी आज कान्हा जी की पूजा। आप यहाँ पर विष्णु भगवान की पूजा कर सकते हैं, शालिग्राम भगवान की पूजा कर सकते हैं और कान्हा जी की पूजा कर सकते हैं। तो आपकी इच्छा है कि आप कौन से भगवान की पूजा यहाँ पर करना चाहते हैं। मैं यहाँ पर कान्हा जी की पूजा कर रही हूँ। तो कान्हा जी हमारे बहुत छोटे हैं, तो थोड़ा सा गुनगुना पानी मैंने उनके लिए किया है। ठंड आज बहुत ज़्यादा ठंड है तो कान्हा जी को हमारी ठंड लग जाएगी, तो गुनगुने पानी से मैं उनका स्नान कराऊंगी। पंचामृत से यहाँ पर स्नान करा रही हूँ। आप चाहें तो चंदन पाउडर से भी भगवान का स्नान करा सकते हैं। इसके बाद मैं अच्छे से उनके शरीर को अच्छे से पोंछ दूँगी और जल्दी से उन्हें कपड़े पहनाऊंगी, क्योंकि बहुत, जैसे कि आप लोग दिए में देख ही रहे हो, बहुत ज़्यादा तेज़ हवा है आज, बहुत ज़्यादा सर्दी है यहाँ पर।
तो बस जैसे ही मैंने उनका अच्छे से शरीर पोंछा और जल्दी से बस इत्र लगाऊंगी। इत्र मैं भगवान को हमेशा लगाती हूँ। मेरे जितने भी वीडियो आप सभी को मैंने शेयर बताया भी है कि भगवान को आप इत्र ज़रूर लगाएं, बहुत अच्छा रहता है इत्र लगाना। इसके बाद जल्दी से पहनाऊंगी मैं यहाँ पे कपड़े। तो सबसे पहले मैं इस तरह की फ़्रॉक उनको पहना देती हूँ। इसके बाद पहनाऊंगी मैंने ऊनी स्वेटर पहनाऊंगी, क्योंकि ठंड है तो भगवान को ऊनी ऊनी स्वेटर आप ज़रूर पहनाएं। जो कान्हा जी की भाव से पूजा करते हैं वो बिल्कुल बच्चे की तरह उनका ध्यान रखते हैं। तो मैं हमेशा इसी तरह से सर्दियों में ऊनी स्वेटर भगवान को पहना देती हूँ। ये स्वेटर आपको मार्केट में आसानी से मिल जाते हैं। अगर आपको घर पर बनाना आता है तो आप घर पर भी इसको बना सकते हैं। तो देखिए इस तरह की फ़्रॉक है ये। ये बस इसके बाद जल्दी से लगा दूंगी मैं, माला लगाऊंगी, बाल लगाऊंगी, उसके बाद लगाऊंगी उन पर टोपी। सो बहुत प्यारे लगने लगते हैं हमारे कान्हा जी। देखिए हमारे कान्हा जी हो गए हैं बिल्कुल रेडी। एक चौकी पे मैंने यहाँ पे पीला कपड़ा बिछा दिया है, उसके ऊपर बिठा दिया है अपने कान्हा जी को। तुलसी के बगल में ही आपको चौकी लगानी है, इस चीज़ का आप ध्यान रखें। उसके बाद लगा दूंगी मैं चंदन। चावल नहीं लगाने, कार्तिक मास में तिल का बहुत ज़्यादा महत्व होता है, तो चावल की जगह आप तिल का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे मैं सफ़ेद तिल लगाऊंगी भगवान को, और सफ़ेद तिल ही आप तुलसी जी को लगाएं, तो इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें। इसके बाद मैं फूल चढ़ा दूंगी। आप चाहें तो यहाँ पे माला चढ़ा सकते हैं। अगर आप रोज़ माला ला सकते हैं तो रोज़ भी आप माला ज़रूर चढ़ाएं। इन जो कार्तिक मास की पाँच दिनों की पूजा होती है उसका बहुत ज़्यादा महत्व होता है। तो ये आप पाँच दिन बिल्कुल भी आपको मिस नहीं करना है। अगर आपने कार्तिक मास में पूरे महीने आपने इतना वक्त नहीं दे पाया अपने पूजा पाठ को, तो ये पाँच दिन आप ज़रूर दें। इसके बाद मैं तुलसी को और अपने जवारों को अच्छे से जल देती हूँ। बहुत ज़्यादा जल नहीं देती क्योंकि अब थोड़ा सा ठंड का मौसम आ गया तो ज़्यादा जल से तुलसी भी ख़राब हो जाएंगी और मेरे जवारे भी खरे ख़राब हो जाएंगे। तो देखिए कितने अच्छे हरे भरे जवारे हो गए हैं हमारे यहाँ पर। इसके बाद मैं थोड़ी सी रोली लगा दूँगी तुलसी को और जवारों का भी मैं इसी तरह से पूजन कर दूँगी। पूजन में सिर्फ रोली लगाई जाती है, उसके बाद आप तिली लगा दे सकते हैं, चावल नहीं लगाए जाते। तो इस तरह से देखिए लगा सकते हैं। तो इसी तरह आप कार्तिक मास में एकादशी से लेकर पूर्णिमा तक आप पूजा कर सकते हैं। पाँच दिनों की ये पूजा रहती है। इस पूजा का मैं पहले भी बता चुकी हूँ, बहुत ज़्यादा महत्व होता है। इसके बाद लगाएंगे आप भोग, और भोग में तुलसी आपको ज़रूर डालना है क्योंकि बिना तुलसी के भगवान जी भोग नहीं लगाते। इसके बाद करेंगे हम आरती। तो आरती आपकी जो भी पसंदीदा आरती हो आप आरती कर लें। बहुत सादा सिंपल पूजा होती है।
यहाँ पर दीपक से आरती कर रही हूँ, आप चाहें तो यहाँ पे कपूर से भी आरती कर सकते हैं। तो इस तरह से आप आरती कर लें। और इस पूजा को पंच भीखू भी पूजा कहा जाता है, पंच भीखू पूजा कहा जाता है। पाँच दिनों की ये पूजा होती है, वो बहुत ज़्यादा महत्व होता है इस पूजा का। तो सिंपल साधारण तरीके से इस तरह से ही पूजा की जाती है। वैसे तो महीने भर का विधान होता है, अगर जिनके पास टाइम नहीं है, इतना वक्त नहीं है, तो आप इस तरह से पूजा कर सकते हैं। तो फिर इसके बाद आप कहानी ज़रूर सुनें। राई दामोदर की आज के दिन कहानी सुनी जाती है, तो आप हाथ में तिल लेकर कहानी सुनें और कहानी समाप्त होने के बाद तिली भगवान के ऊपर छोड़ दें। तो इसी तरह से सिंपल साधारण तरीके से पूजा की जाती है। शाम का वीडियो भी मैं बहुत जल्दी आप लोगों के लिए बनाऊंगी कि शाम को किस तरह से पूजा करनी होती है, किस तरह से डेली हमें दीपदान करने होते हैं, इसका वीडियो भी आप लोगों के लिए बहुत जल्दी आने वाला है। अगर आपको ये पूजा हमारी पसंद आई है तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर करें, हमारे वीडियो को आप लाइक ज़रूर करें। तो देखिए इसी तरह से साधारण सिंपल तरीके से इस तरह से पूजा की जाती है। जल डालने के बाद तुलसी में आप चुन्नी ज़रूर उड़ा दें, बिना तुलसी उड़ाए आप चुन्नी उड़ाए आप पूजा ना करें। तो देखिए मैं जब जल डालती हूँ तुलसी में, जब मैं थोड़ी सी चुन्नी हटा देती हूँ, उसके बाद देखिए मैं चुन्नी डाल देती हूँ। तो देखिए, और चुन्नी तो हमेशा आप चुन्नी तो तुलसी के ऊपर रहनी ही रहनी चाहिए, भले आप छोटी सी एक चुन्नी ला के डाल दें, लेकिन मैं तो हमेशा बड़ी चुन्नी डालती हूँ। अब छोटी सी चुन्नी चुन्नी आप हमेशा तुलसी जी को उड़ा कर रखें और दी का दीपक का आप ज़रूर ध्यान रखें, क्योंकि हवा चलते समय थोड़ा सा डर रहता है दीपक का, तो इस चीज़ का आप ध्यान रखें कि चन चुन्नी वगैरह जल ना जाए, कहीं दिक्कत ना हो जाए, तो इस चीज़ का आप थोड़ा सा ध्यान रखें। दीपक को तो भले थोड़ा सा दूर रख दें, कोई दिक्कत नहीं है, भगवान सब समझते हैं। तो थोड़ा सा आप दीपक को दूर रखें, कपड़ों से आप दूर रखें, क्योंकि जब हवा चलती है ना तो कपड़ों में थोड़ा सा आग वाग लगने का डर रहता है। इस चीज़ का आप थोड़ा सा ध्यान रखें। ये ना सोचें कि हमेशा तुलसी के पास ही दीपक रखा जाता है, हम दूर क्यों रखें, तो ऐसा नहीं है। अपने अपने समय और सुविधा के अनुसार सारी चीज़ें करनी चाहिए, इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें। इसी तरह से आप पाँच दिन पूजा ज़रूर करें। इस पूजा का बहुत ज़्यादा महत्व होगा, मैं लास्ट में फिर से कहूँगी बहुत ज़्यादा महत्व है, तो आप इस पूजा को ज़रूर करें। इस पूजा को आप बिल्कुल भी मिस नहीं करना है। छोटी छोटी पूजा जब हम अपने जीवन में करते रहते हैं तो हमारा जीवन ना खुशियों से भरा पूरा रहता है। पता नहीं कौन सी पूजा हमारे जीवन में बहुत कितनी खुशियाँ लेकर आ जाए, ये हम भी नहीं जानते। तो छोटी छोटी बड़े तौर पर नहीं कर सकते, तो छोटी छोटी पूजा हमें अपनी ज़िंदगी में करते रहना चाहिए। I hope like this video and subscribe my channel. मिलती हूँ आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए राधे राधे।